दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अभी upi now pay later मतलब यूपीआई अभी करे बाद में पैसे दे, मतलब ये क्रेडिट लाइन पे डिपेंड करता है। तो icici bank ने जो है इसको शुरू किया है। तो आज इस वीडियो में देखने वाले हैं कि कैसे उसको स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले bhim एप्लीकेशन को ओपन करके आपको अपने प्रोफाइल में जाना है। प्रोफाइल में जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा देखने के लिए। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा यूपीआई क्रेडिट का। तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और कुछ बैंक लिस्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है बहुत सारा बैंक है जो अभी लॉन्च नहीं किया है, करने वाला भी है। तो icici bank को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे क्योंकि मैं icici bank के बारे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे icici bank को सिलेक्ट जैसे करेंगे, आपके पास जो भी बैंक है उसको एक बार सिलेक्ट करके देख लेंगे। तो देखिए icici bank जैसे सिलेक्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पर एक अकाउंट शो कर दिया जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं लाइव कि यहाँ पर एक अकाउंट आ रहा है। एक्चुअली गाइज ये मेरा जो है icici bank का paylater वाला अकाउंट है, तो ये यहाँ पे शो हो रहा है। तो यानी paylater भी एक क्रेडिट लाइन दिया जाता है icici bank की तरफ से, तो वो यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। उसके बाद उसको क्लिक करके यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो है अब आपको मिलेगा यहाँ पर डेबिट कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट और उसका एक्सपायरी मंथ और एक्सपायरी डेट डालना होगा वेरिफिकेशन के लिए कि आपका ही अकाउंट है। तो चलिए इतना डिटेल डालने के बाद हम यहाँ पर फिर से आपको आएगा यूपीआई पिन बनाने के लिए। तो यूपीआई पिन फोर डिजिट का बनता है, वो यूपीआई पिन आप बना देंगे। यहाँ पर स्क्रीन ब्लैक हो गया था क्योंकि यूपीआई पिन जब सेट करेंगे ना आप तो वहाँ पर कुछ भी ना स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ना वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो ब्लैक हो गया था। तो सिंपल यही है।
कि अगर आपको icici bank paylater का ऑप्शन मिला हुआ है, आपको कुछ लिमिट मिली हुई है, तो आप उसको देखिए यहाँ पे कनेक्ट करके bhim एप्लीकेशन में उसका यूज़ यूपीआई के लिए कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मेरे पास एक मेरा अकाउंट है, दूसरा मेरा paylater है। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर दो अकाउंट शो कर रहा है। तो इस तरह से icici bank के paylater को आप यूपीआई से कनेक्ट कर सकते हैं।